हमारा प्रस्ण है स्वेतांबर और दिगंबर कौन थे आगे बहुत ही जांदार संडार प्रस्ण है जैन धर्म से लिया गया प्रस्ण है स्वेतांबर और दिगंबर कौन थे इसका आंसर देखते हैं महाबीर स्वामी ने एक संग की अस्थापना की इस संग में 11 अनुवायू के साथ एक संग का गठन किया था जिन्हें गर्धर कहा जाता था महाबिर स्वामी की मृत्यू के पहचात इनी गर्धरों ने संग को आगे बढ़ाया सुधर्मन को इस संग का प्रमुक बनाया गया चंदगुत मौरे के समय ही आगे चलकर इन गर्धरों में मतभेद होने लगे जिसके कारण जैन धर्म दो भागों में विवक्त हो गया स्वेतामबर और दिगंबर अर्थात स्वेतामबर और दिगंबर जैन धर्म के दो संपरदायों का नाम है आए बारी-बारी से देखते हैं स्वेतामबर क्या थे क्या करते थे और दिगंबर क्या थे सबसे पहले हम लोग देखेंगे स्वेतामबर जैन धर्म के इस सखा के संस्थापक अस्थूल भद्र थे यानि स्वेतामबर जो सखा था जैन धर्म का उसका संस्थापक अस्थूल भद्र थे यह भाग परिवर्तन वादी था यह बदलाओं का समथन करते थे यानि यह जितने भी संसार में परिवर्तन हो रहा है उन परिवर्तनों को ये स्विकार कर लेते थे वे मानते थे कि परिवर्तन ही संसार का नियम है उन्होंने वस्त्र पहनावे को अपनाया उन्होंने स्वेत वस्त्र धारन किये इसलिए इन्हें स्वेतांबर कहा गया अर्थात जैन धर्म के जिस संप्रद सभाय के लोग स्वेतव अबर किये उनको स्वेताम्बर कहा गया। इसमें वस्थर पहनावे का प्रचलं था इसमें इस्ट्रियों के लिए मोच संभव था। अर्थाथ इस संघ में इस्ट्रिया भी सामिल थी। इस सखा में महाबीर को भगवान माना गया है। इसलिए उनकी सुएत वस्थर धार्ण किये हुए मुर्ति पूजा की जाने लगी आईए देखते हैं दूसरा संपरदाय दिगंबर दिगंबर क्या था जैन धर्म के इस साखा के संस्थापक भद्र बाहुत है स्वेतामबर साखा के संस्थापक अस्थूल भद्र और दिगंबर साखा के संस्थापक भद्र बाहुत है ये साखा रूठिवादी और प्रमप्रावादी था ये परिवर्तन को स्विकार नहीं करते थे जिस तरह से सुझेतामबर परिवर्तन को स्विकार कर लेते थे लेकिन इसके ठीक भी प्रित ये परिवर्तन को स्विकार नहीं करते थे इस साखा में वस्त्र पहनावे का प्रच कुछ सम्हाव नहीं था इसाखा के लोग अंबर को ही अर्थात अकास को ही अपना वस्त्र मानते थे इनके अनुसार महावीर मात्र एक मनुस्य थे इसलिए उनकी नगन मुर्ति की पूजा किया करते थे तो उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आया होगा तो वीडियो को झालने बाद